Hello students, welcome to my channel DearSD। आज हम जो है Exercise 14.3 का Question नंबर 1 करेंगे। Question नंबर 1 हमें क्या कह रहा है, draw the graphs for the following tables of values. यहाँ पर जो है हमें ग्राफ ड्रा करना है, ठीक है। यहाँ पर जो है हमें टेबल में वैल्यूज़ दिए गए हैं with suitable scales on the axis. यहाँ पर जो है आपको, आ, ग्राफ पर सूटेबल स्केल लेनी है और उसके बाद जो है इनको आपको जो है प्लॉट करना है इनको ग्राफ। यहाँ पर हमें तीन पार्ट्स दिए गए हैं, ठीक है। पहला पार्ट जो है हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पर जो है कहा गया है हमें कॉस्ट ऑफ एप्पल्स। यहाँ पर आपको नंबर ऑफ एप्पल्स दिए गए हैं, यहाँ पर कॉस्ट आपको दिया गया है। आपको जो है इनको, आ, इन वैल्यूज़ की मदद से ग्राफ प्लॉट करना है, तो वो जो है हम यहाँ पर देखेंगे। यहाँ पर जो है हम पहला ग्राफ लेंगे। ऐसा हमने ग्राफ बनाया, ठीक है। यहाँ पर आप जो है नंबर ऑफ एप्पल्स और यहाँ पर जो है कॉस्ट है। यहाँ पर जो है पहला है, आ, एक एप्पल का प्राइस जो है 5 है, ठीक है। यहाँ पर आएगा पॉइंट, दो एप्पल्स जो है 10 रुपीज़, इसी तरीके से 3 apples 15, 4 apples 20 and 5 apples जो है उनकी प्राइस जो है वो 25 है। इन तीनों यानी जो यहाँ पर पॉइंट्स बने हैं इनको हम जो है ज्वाइन करेंगे ऐसे। तो यहाँ पर हमने इनको ज्वाइन किया, ठीक है। यहाँ पर ये पॉइंट्स हैं हमारे। तो इतना ही इस पहले पार्ट में आपको सिर्फ इतना करना था, प्लॉट करना है ग्राफ, ठीक है। दूसरा पार्ट जो है उसको हम यहाँ पर देखेंगे, distance travelled by a car. यहाँ पर जो है कार की डिस्टेंस कही गई है, ठीक है। यहाँ पर टाइम आपको दिया गया है, यहाँ पर डिस्टेंस दी गई है। 6 बजे जो है उसकी डिस्टेंस 40 किलोमीटर है, 7 बजे जो है 80 किलोमीटर वो हो जाती है, 8 बजे जो है 120 और 9 बजे 160। तो यहाँ पर जो है हमें आ, कुछ इसके पार्ट्स भी दिए गए हैं, ठीक है। फर्दर इसके पार्ट्स दिए गए हैं। तो यहाँ पर पहले हम प्लॉट करेंगे ग्राफ। तो वो कैसे हम करेंगे, यहाँ पर हमें जो है ग्राफ है ऐसे आपको बनाना है। यहाँ से आपको टाइम लिखना है, यहाँ से आप डिस्टेंस, ठीक है। आप जो है, आ, दो यूनिट्स भी छोड़ सकते हो, ठीक है, इसके लिए। तो मैंने एक, आ, सिर्फ एक यूनिट छोड़ा है, तो आप जो है दो भी छोड़ सकते हो। यहाँ पर जो है 6 बजे जब, आ, यानी स्टार्ट, सॉरी 6 बजे जो है डिस्टेंस कितनी कार कवर करती है, 40 किलोमीटर्स। तो यहाँ पर 40 किलोमीटर। 7 बजे जो है यही कार जो है इसकी डिस्टेंस क्या हो जाती है, 80। इसी के बाद 8 जो है वो 8 बजे जो है वो 120 और 9 बजे जो है 160 हो जाती है, ठीक है। इस तरीके से ये बनती है। इसको हम, आ, लाइन से ज्वाइन करेंगे इन सारे पॉइंट्स को।
इस तरीके से यहाँ पर जो है ये पॉइंट्स बने। अब यहाँ पर जो है हमें क्वेश्चन क्या कह रहा है, अब वो हम यहाँ पर देखेंगे। फर्स्ट पार्ट जो है इसने दिया गया है, how much distance did the car cover during the period 7:30 A M to 8 A M. तो यहाँ पर जो है कहा गया है कि आप हमें बताइए कि कितनी डिस्टेंस कवर हुई साढ़े सात से आठ बजे तक। तो यहाँ पर जो है आप देख रहे हो सात और आठ, इसके बीच में साढ़े आठ होंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है इसका मिडल जो है वो यहाँ पर आ रहा है, ठीक है। यहाँ पर जो है साढ़े आठ होंगे, ठीक है। इसको अगर हम ज्वाइन करेंगे ऐसे, यहाँ पर हमने ज्वाइन किया, ठीक है, इस तरीके से ये यहाँ तक ज्वाइन हुआ। उसके बाद यहाँ से हम ज्वाइन करेंगे इसको, ये यहाँ पर इस तरीके से, ठीक है। तो यहाँ पर साढ़े सात हो गई ये सेवन थर्टी ए एम। तो यहाँ से यहाँ तक, ठीक है, यहाँ से यहाँ तक इसने कितनी डिस्टेंस कवर की, तो यहाँ पर जो है हम साढ़े इस तरीके से जो है यहाँ पर जाएंगे, ये इतनी डिस्टेंस आती है, ठीक है, इतनी डिस्टेंस हमें देखनी है। तो यहाँ पर जो है अगर आप देख रहे हो यहाँ पर 80 है और यहाँ पर 120, तो कितने किलोमीटर्स एक यूनिट में है, 40 किलोमीटर्स, और ये हाफ है तो इसका मतलब 20 किलोमीटर्स, ठीक है, यानी हाफ ही है ना, ये टोटल जो है डिस्टेंस 40 किलोमीटर्स है और हाफ को कितना होगा 20 किलोमीटर्स। तो यहाँ पर जो है हम 20 किलोमीटर्स लिखेंगे, ठीक है। उसके बाद फर्दर हमें, अ, एक और पार्ट इसमें कह रहा है, what was the time when the car had covered a distance of 100 kilometre since it is start. तो कह रहे हैं कि आप हमें बताइए कि ये जो है कार कब 100 किलोमीटर डिस्टेंस कवर करेंगे, उस वक्त क्या टाइम आया होगा, ठीक है। तो यहाँ पर जो है अगर आप देख रहे हो यहाँ तक जो है 80 किलोमीटर जो है साढ़े सॉरी सात बजे तक, ठीक है, 80 किलोमीटर जो है 80 किलोमीटर जो है वो कितना सेवन ए एम तक। तो यहाँ पर जो है साढ़े सात तक हम अगर देखेंगे 80 को कितना पेंडिंग है, यहाँ पर 20 है, ठीक है, अ, 100 तक। तो यहाँ पर जो है इस हाफ तक जो है वो जाएगा, ठीक है, क्योंकि टोटल जो है 40 है, टोटल, अ, डिस्टेंस जो है यहाँ से यहाँ तक ये 40 है, ठीक है। आपको जो है, अ, सिर्फ 20 चाहिए तो वो मिडल तक जाएगा। जब हम इस लाइन को ज्वाइन करेंगे और नीचे से देखेंगे वो कितने साढ़े सात हो जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो है वो सेवन थर्टी ए एम, ठीक है, ये डिस्टेंस कवर करेंगे 100 किलोमीटर।
उसके बाद लास्ट वन है इसमें, वो हम पार्ट यहाँ पर देखेंगे। लास्ट वाला पार्ट है, ठीक है, इंटरेस्ट और डिपॉजिट फॉर ए ईयर। तो यहाँ पर जो है इंटरेस्ट दिया गया है, ठीक है, तो डिपॉजिट मनी ये दिया गया है और एनुअल जो है सिंपल इंटरेस्ट वो यहाँ पर दिया गया है एनम का। तो यहाँ पर जो है हम वैल्यूज़ देखेंगे, ग्राफ पहले प्लॉट करेंगे, उसके बाद इन पार्ट्स का जो है आंसर ढूंढेंगे। तो यहाँ पर जो है जब डिपॉजिट जो है थाउजेंड है, ठीक है, और एनुअल एस आई जो है उस पर एट्टी आता है। इसी तरीके से टू थाउजेंड वो जो है one sixty, three thousand two forty, four thousand three twenty and five thousand four hundred, ठीक है। तो इसको हम ज्वाइन करेंगे इस तरीके से, हमने ज्वाइन किया ये, ठीक है। तो यहाँ पर अब हम जो है क्वेश्चंस की तरफ देखेंगे। यहाँ पर पहला हमें कह रहा है does the graph passing through the origin. यहाँ पर जो है आप डायरेक्टली देख रहे हो, ठीक है, ओरिजिन से पास हो रहा है, ठीक है, यानी ये जो है इसको टच कर रहा है, आगे भी हम फॉरवर्ड कर सकते हैं इसको। तो यहाँ पर लिखोगे आप यस, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट है use the graph to find the interest on rupees two thousand five hundred for a year. तो यहाँ पर हमें इंटरेस्ट, सिंपल इंटरेस्ट देखना है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। तो यहाँ पर जो है हम देखेंगे, यहाँ पर twenty five sorry two thousand five hundred जो है वो किसके बीच में आएंगे, यहाँ पर देख रहे हो कि यहाँ पर जो है टू थाउजेंड है और यहाँ पर थ्री थाउजेंड है, तो इनके बीच में आएगा वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पर ये वाला ये जो है यहाँ पर हमें आएगा वो, ठीक है। उसके बाद आप जो है इसको यहाँ से भी ज्वाइन हम करेंगे ऐसे मिडल में, ठीक है, जहाँ पर इसने इसको टच किया वहाँ पर ही आपको लेना है। तो इस तरीके से ये बना, ठीक है। अब यहाँ पर जो है आप देखो यहाँ पर 160 है और यहाँ पर 240 है, तो बीच में जो है यहाँ पर इनके बीच में 80 है, ठीक है।
एट्टी की डिफरेंस है और यहाँ पर जो है आपको हाफ ही देखना है, ठीक है। यहाँ पर टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड है तो आपको यहाँ तक देखना है, तो ये हाफ वन सिक्सटी और इसका हाफ एट्टी का हाफ तो वो फोर्टी हो गया, ठीक है। अगर हम इन दोनों को प्लस करेंगे तो वन सिक्सटी प्लस करेंगे फोर्टी तो वो तो टू हंड्रेड आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर जो है उस वक्त क्या होगा, सिंपल इंटरेस्ट जब टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड होगा तो वहाँ पर टू थाउजेंड होगा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट जो है यहाँ पर third part, to get an interest of rupees two thousand eight hundred per year how much money should be deposited. यहाँ पर कह रहे हैं कि two thousand eight hundred, sorry, two hundred eighty per annum जो है सिंपल इंटरेस्ट अगर होगा तो आप हमें बताइए डिपॉजिट हमें कितना करना पड़ेगा सिंपल इंटरेस्ट अगर हमें इतना होगा। आप यहाँ पर देखोगे, ठीक है, यहाँ पर 240 है और 320, इसके बीच में होगा वो, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर जो है 80 की डिफरेंस है तो यहाँ पर जो है बीच में जो है टू, टू एटी होगा, ठीक है, 280 कहाँ पर होगा बीच में। तो यहाँ पर जो है इस तरीके से, तो यहाँ पर जो है हम इसका सेंटर जो है, ठीक है, यहाँ पर आता है इन दोनों का, तो यहाँ तक क्या आ गया, ठीक है। उसके बाद हम नीचे की तरफ इसको ज्वाइन करेंगे, यहाँ पर ये आ गया, ठीक है। तो यहाँ पर किस जगह पर आ गया ये, थ्री थाउजेंड और फोर थाउजेंड के बीच में, तो इसका मतलब थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड इसका बीच होगा, ठीक है, थर्टी फाइव हंड्रेड। तो यहाँ पर जो है इसका यानी डिपॉजिट कितना करना पड़ेगा, थ्री थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़, ठीक है। इसी के साथ ये क्वेश्चन कंप्लीट हुआ, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।